सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
सैंतीस हजार शिक्षकों का होगा समायोजन। अधिशेष कार्मिकों के समायोजन का जाने उनका क्रम। अधिशेष कार्मिक किसे माना जाएगा, उनके काउंसलिंग का क्रम क्या रहेगा। जी हाँ साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी हाल ही में शिक्षा विभाग में समायोजन के संबंध में एक महत्वपूर्ण आदेश जारी किया गया है। अधिशेष कार्मिक जो भी है उनको समायोजन किया जाएगा। उनका जो समायोजन किया जाएगा उनमें काफी जो प्रश्न है लोगों के मन में, शिक्षकों के मन में, कार्मिकों के मन में, अधिशेष किसे माना जाएगा, उन्हें उनके काउंसलिंग का क्रम क्या रहेगा, इसके साथ साथ उनके समायोजन का क्या क्रम रहेगा, पूरी बात करेंगे आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे अधिशेष कार्मिक या शिक्षक जो भी है उनका समायोजन रिक्तियों के निम्नांकित क्रम में किया जाएगा। तो सबसे पहले जैसे रिक्तियां होती है उसी विद्यालय में रिक्त पद है तो उसका समायोजन उसी विद्यालय में रिक्त पद पर किया जाएगा। उसके बाद उसी राजस्व गांव में रिक्त पद होने पर वहां किया जाएगा। अगर वहां पर भी रिक्त पद नहीं है तो उसी राजस्व गांव में रिक्त पद नहीं होने पर उसी ग्राम पंचायत के अन्य विद्यालय में रिक्त पद होने पर वहां पर उसका समायोजन कर दिया जाएगा। ग्राम पंचायत में भी रिक्त पद अगर नहीं है तो उसी ब्लॉक में स्थित अन्य विद्यालय में रिक्त पद पर उनका समायोजन किया जाएगा। और इसी तरह ब्लॉक में भी रिक्त पद नहीं होने पर अन्य ब्लॉक के विद्यालय में रिक्त पद पर यथासंभव निकट के ब्लॉक के विद्यालय में समायोजन किया जाएगा। इसके साथ साथ मंत्रालय कर्मचारी जो भी है उनका समायोजन यथासंभव उसी जिले के विद्यालयों में किया जाएगा। जिले के विद्यालय में अगर पद रिक्त नहीं है तो उनको कार्यालयों में लगाया जाएगा। शहरी क्षेत्र के अधिशेष कार्मिकों का समायोजन शहरी क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र के अधिशेष कार्मिकों का समायोजन ग्रामीण क्षेत्र में किया जाएगा। इस तरह अब बात कर लेते हैं अधिशेष कार्मिक कौन होंगे, किसे अधिशेष माना जाएगा। तो यहाँ पे तो दोस्तों जो आदेश जारी किया गया है उसमें अधिशेष कार्मिकों की पहचान के संबंध में कुछ पॉइंट यहाँ पे दिए गए हैं। जैसे अंग्रेजी माध्यम विद्यालयों में विद्यालयों हेतु शिक्षकों और कार्मिकों के चयन के उपरांत जब इनका चयन हो जाएगा उसके बाद कार्यग्रहण के पश्चात ही उन विद्यालयों में पहले से कार्यरत समकक्ष अचयनित शिक्षक या कार्मिक को अधिशेष माना जाएगा। अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में मानदंडानुसार सर्जन योग्य पदों से अधिक कार्यरत होने की स्थिति में ही कार्मिकों को अधिशेष माना जाएगा। यानी जितने पद सर्जन है उससे अधिक अगर कार्यरत है तो उनको अधिशेष माना जाएगा। अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में जिनमें पूर्व प्राथमिक कक्षाएं संचालित की जा रही है उनमें पूर्व प्राथमिक शिक्षा अध्यापकों के पदस्थापन पर कार्य ग्रहण करने की स्थिति में इन विद्यालयों में पूर्व प्राथमिक कक्षाओं के अध्यापन हेतु चयनित अध्यापक लेवल वन शिक्षकों को अधिशेष माना जाएगा। क्रमोन्नत विद्यालय जो भी क्रमोन्नत हुए हैं चाहे वो उच्च प्राथमिक से माध्यमिक, माध्यमिक से उच्च माध्यमिक में क्रमोन्नत हुए हैं, तो 30 अप्रैल 2015 में जो अंकित मानदंड है वो मानदंड भी आपको दिखाया जाएगा। उसमें जो स्वीकृत पद है उन पदों को मानकर, मानदंडों को मानकर, मानदंड से अगर अधिक कार्यरत शिक्षक या कार्मिक है तो उनको अधिशेष माना जाएगा। जिन अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में कंप्यूटर शिक्षक के पद हेतु चयन प्रक्रिया से पूर्व में चयनित अध्यापक लेवल प्रथम और लेवल द्वितीय का पदस्थापन किया गया है, लेकिन इन विद्यालय में वरिष्ठतम कंप्यूटर अनुदेशक, बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक का पद स्वीकृत होकर कार्मिक पदस्थापित है तो अधिशेष मानते हुए उनका समायोजन किया जाएगा। और अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में जिस स्तर की अंग्रेजी माध्यम कक्षाएँ संचालित हो रही है उस स्तर तक प्रावधान हेतु अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में जारी मानदंड लागू होंगे। और हिंदी माध्यम में की कक्षाएँ तो पूर्व में मानदंड अनुसार स्वीकृत जितने भी पद है उनके अतिरिक्त अगर कोई कार्मिक लगा हुआ है तो अधिशेष कार्मिक का निर्धारण उसमें किया जाएगा। विद्यालय में जितने पद स्वीकृत है, चाहे वो प्रारंभिक है या माध्यमिक शिक्षा विभाग है, जितने पद स्वीकृत है और उससे अधिक अगर कार्मिक पदस्थापित है तो अधिशेष माने जाएँगे। माध्यमिक शिक्षा विभाग के विद्यालयों में पदस्थापित कार्मिक यथा वरिष्ठ प्रबोधक, प्रबोधक, वरिष्ठतम शिक्षाकर्मी, शिक्षाकर्मी, पंचायत शिक्षक, कनिष्ठ शिक्षक, पैरा टीचर ट्रेनिंग इत्यादि इनके पद विद्यालय में नहीं होते हुए भी वे विभाग में अधिशेष माने जाएँगे। अगर कोई न्यायिक प्रकरण में स्थगन प्राप्त है शिक्षक या कार्मिक को, उनको अधिशेष नहीं माना जाएगा। इस कारण से संबंधित पद पर अन्य पदस्थापित शिक्षक या कार्मिक अधिशेष होंगे। इसके अंतर्गत की कुछ पॉइंट और दिए गए हैं। एक ही विद्यालय में अगर एक से अधिक शिक्षक कार्यरत है, एक से अधिक शिक्षक अधिशेष हो रहे हैं तो उनको जैसे विद्यालय में कार्मिकों के कार्यग्रहण तिथि के आधार पर जैसे जैसे उन्होंने कार्यग्रहण किया है उस कार्यग्रहण की तिथि के आधार पर वरिष्ठ कार्मिक जो है उनका समायोजन उसी विद्यालय में करते हुए कनिष्ठ कार्मिक को विद्यालय में अधिशेष माना जाएगा। यानी पहले जिसने ज्वाइन किया है वो वरिष्ठ है, उसका समायोजन उसी विद्यालय में किया जाएगा और उस बाद में ज्वाइन करने वाले यानी कनिष्ठम कार्मिक को विद्यालय में अधिशेष माना जाएगा। इसी प्रकार ग्राम पंचायत ब्लॉक में अधिशेष कार्मिकों को चिन्हित किया जाकर समायोजन उनका कर दिया जाएगा। और इसी तरह अंग्रेजी माध्यम विद्यालयों में हेतु अचयनित शिक्षक कार्मिकों को अंग्रेजी माध्यम विद्यालयों में तभी लगाया जाएगा जब हिंदी माध्यम विद्यालयों में पद रिक्त नहीं हो। यह समायोजन केवल चयनित शिक्षक या कार्मिक उपलब्ध होने तक के लिए ही किया जाएगा। पॉइंट नंबर छह, माध्यमिक शिक्षा विभाग के विद्यालयों में अधिशेष कार्मिकों का समायोजन उसी स्पष्ट रिक्त पद और विषय पर, यानी रिक्त पद कितने हैं और विषय कौन से विषय का रिक्त पद है उसी पर उनके मूल पद के अनुसार ही माध्यमिक शिक्षा विभाग में विद्यालय में किया जाएगा। अन्य पद या पद विरुद्ध कतई नहीं किया जाएगा, यानी पद विरुद्ध पद स्थापन नहीं किया जाएगा, उनको मूल पद पर ही लगाया जाएगा। माध्यमिक शिक्षा विभाग के विद्यालय में रिक्त पद शेष अगर नहीं है तो प्रारंभिक शिक्षा विभाग के विद्यालय में समायोजन की कार्रवाई की जाएगी। Point number third most important है, क्योंकि उनको लिखा गया है पॉइंट नंबर थर्ड में अन्य पद और अन्य विषय, यानी जिनको, जिनका जो मूल विषय है उनके ऊपर नहीं लगाकर दूसरे विषय के ऊपर लगाया गया है, जिनका जो मूल पद है उनको पद पर न लगा के हुए पद विरुद्ध लगाया गया है, वो सभी अधिशेष में आएँगे। उनका पदस्थापन इस तरह से अन्य पद या पद विरुद्ध नहीं किया जाएगा। उनको स्पष्ट रिक्त पद और रिक्त विषय पर ही मूल पद के अनुसार माध्यमिक विद्यालय में शिक्षा विभाग में विद्यालय में किया जाएगा। जिन अध्यापकों लेवल वन और लेवल टू की रिक्त उक्त नियम सिक्स थ्री के तहत शिक्षा विभाग में लिए जाने की कार्रवाई की जा चुकी है, उन्हें अनिवार्यतः माध्यमिक शिक्षा विभाग के विद्यालय में लगाया जाएगा। यदि जिले में माध्यमिक शिक्षा विभाग के अधीन विद्यालय में पद रिक्त नहीं है तो उन्हें प्रारंभिक शिक्षा विद्यालय में भी लगाया जाएगा। और जिन विद्यालय अध्यापकों की लेवल वन और टू के संबंध में राजस्थान शिक्षा सेवा नियम राज्य अधिनियम दो हज़ार इक्कीस के नियम सिक्स थ्री के तहत शिक्षा विभाग में ले जाने की कार्रवाई नहीं की गई है, उन्हें विभाग में पद शेष नहीं होने की स्थिति में अधिशेष मानते हुए पंचायती राज पदों पर लगाया जाएगा। इसी तरह माध्यमिक शिक्षा विभाग में समायोजन नहीं हो सकने वाले अधिशेष कार्मिक जैसे वरिष्ठ प्रबोधक है, प्रबोधक है, वरिष्ठ शिक्षाकर्मी, शिक्षाकर्मी, पंचायत शिक्षक, कनिष्ठ शिक्षक, पैरा टीचर, ट्रेनी टीचर इत्यादि को प्रारंभिक शिक्षा विभाग के ग्रामीण क्षेत्र के विद्यालय में ही पदस्थापित किया जाएगा। नॉन टीएसपी के क्षेत्र के जो शिक्षक है उनको नॉन टीएसपी में और टीएसपी क्षेत्र के जो शिक्षक है, कार्मिक है, उनको टीएसपी क्षेत्र में लगाया जाएगा। जो कार्मिक एपीओ है, पदस्थापन आदेशों की प्रतीक्षा में उपस्थिति दे रहे हैं, शिक्षक या कार्मिक का समायोजन भी अधिशेष कार्मिकों के समायोजन के साथ ही किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं काउंसलिंग की जो सूचियां तैयार होगी उसके संबंध में। संबंधित पद लेवल एवं विषय के संविदा कार्मिक, विशेष शिक्षक, प्रबोधक एवं अध्यापक ग्रेड थर्ड की काउंसलिंग के लिए अलग-अलग वरीयता सूची तैयार की जाएगी। सबकी अलग-अलग वरीयता सूची तैयार होगी और काउंसलिंग आयोजित करने का क्रम जो मोस्ट इंपोर्टेंट है कि पहले काउंसलिंग किसकी होगी, तो संविदा कार्मिक, विशेष शिक्षक, प्रबोधक और अध्यापक लेवल थर्ड का काउंसलिंग क्रम रहेगा। और काउंसलिंग आयोजित करने का क्रम बिंदु संख्या 11 के 1 से 1 के अनुसार रहेगा। और माध्यमिक शिक्षा विद्यालय, माध्यमिक शिक्षा विभाग के जो विद्यालय है उनमें सर्जित और रिक्त जो तृतीय श्रेणी अध्यापकों के पदों है, पद है, उनको भरने के लिए प्रारंभिक शिक्षा विभाग में जो कार्यरत राजस्थान अधीनस्थ सेवा नियम 6d के तहत सेटअप परिवर्तन एवं राजस्थान अधीनस्थ शिक्षा सेवा नियम उन्नीस सौ इकहत्तर के तहत शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्र में नियुक्त अध्यापकों की वर्तमान पदस्थापित जिले में कार्यग्रहण तिथि की वरीयता अनुसार मिश्रित सूची डीओ प्रारंभिक शिक्षा द्वारा शाला दर्पण पोर्टल से तैयार कर जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय माध्यमिक को काउंसलिंग के माध्यम से पदस्थापन समायोजन की कार्रवाई हेतु शिक्षा विभाग ग्रुप दो के आदेश क्रमांक 2016 के द्वारा दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, जिसके तहत कार्रवाई पूर्ण करने के उपरांत माध्यमिक शिक्षा के विद्यालयों में कार्यरत पंचायती राज सेटअप के वे शिक्षक या कार्मिक जिनका सेटअप परिवर्तन नहीं हुआ है, पंचायती राज विभाग में वापस आ जाएँगे। और इन सभी कार्मिकों का भी पंचायती राज विभाग के प्रारंभिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों के रिक्त पदों पर समायोजन किया जाएगा। और जो भी अधिशेष यानी सरप्लस शिक्षक है, कार्मिक है, उनका पदस्थापन समायोजन के प्रस्ताव काउंसलिंग प्रक्रिया के माध्यम से तैयार की जाएगी, यानी उनकी काउंसलिंग होगी। और जो भी अधिशेष या कार्मिक है, उनका समायोजन पदस्थापन की कार्रवाई प्रारंभिक शिक्षा विभाग द्वारा जो मूल पद, मूल विषय है, उसके अनुसार की जाएगी। जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय प्रारंभिक शिक्षा द्वारा अध्यापकों और शैक्षिक कार्मिकों की वरीयता रिक्तियों को शाला दर्पण पोर्टल से जनरेट करके प्रकाशन विभागीय वेबसाइट तथा कार्यालय के नोटिस बोर्ड पर किया जाकर वरिष्ठता सूची के निर्धारित क्रमानुसार काउंसलिंग कैंप यानी परामर्श शिविर आयोजित किए जाएँगे और इसका वरीयता क्रम पहले 40 प्रतिशत से अधिक दिव्यांग असाध्य रोग से पीड़ित अभ्यर्थी वर्तमान मूल पद और विषय पर ज़िले में कार्यगण तिथि के अनुसार के क्रम में किया जाएगा। उसके बाद विधवा एवं परित्यक्ता महिला अभ्यर्थी मूल पद और विषय पर ज़िले में कार्यगण की तिथि के क्रम के अनुसार। उसके बाद महिला अभ्यर्थी और उसके बाद शेष अभ्यर्थी है जिनमें काउंसलिंग का क्रम रहेगा। और मोस्ट इंपोर्टेंट बात यहाँ पे यह भी लिखी गई है कि किसी भी परिस्थिति में शून्य नामांकन वाले विद्यालय में पदस्थापन समायोजन नहीं किया जाएगा। पंचायती राज के जो कार्मिक है, पंचायती राज सेटअप के अधिशेष कार्मिक या शिक्षकों का पदस्थापन समायोजन केवल ग्रामीण क्षेत्रों में ही किया जाएगा। और एक मोस्ट इंपोर्टेंट बात की यह भी सुनिश्चित किया जाएगा कि पदस्थापन या समायोजन की प्रक्रिया के पश्चात कोई भी विद्यालय शून्य नामांकन वाले विद्यालय को छोड़कर शिक्षक विहीन नहीं हो। विद्यालय के सभी अध्यापकों, शैक्षिक कार्मिकों का विभागीय नियमानुसार अन्य विद्यालय में समायोजन या पदस्थापन होने की स्थिति में, यानी कि अगर सभी अध्यापकों का पदस्थापन या समायोजन हो जाता है तो विद्यालय के कनिष्ठतम कार्मिक को तब तक कार्यमुक्त नहीं करना है जब तक विद्यालय में अन्य कार्मिक का समायोजन, पदस्थापन, न पदस्थापन या स्थानांतरण से कार्य ग्रहण नहीं करे। तो लास्ट में कनिष्ठम कार्मिक रहेगा। इसके अलावा ऐसे प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय जिनका एकीकरण यानी मर्ज क्रमोन्नति माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालय में हो चुका है, उनमें अधिशेष शैक्षणिक कार्मिकों का समायोजन पदस्थापन माध्यमिक शिक्षा विभाग के विद्यालयों में रिक्त पदों पर समायोजन के पश्चात शेष रहे अधिशेष शैक्षणिक कार्मिकों का समायोजन पदस्थापन प्राथमिक शिक्षा पंचायती राज विभाग के विद्यालयों में किया जाएगा। और साथियों, अब बात कर लेते हैं जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय प्रारंभिक शिक्षा जोधपुर द्वारा जारी अधिशेष कार्मिकों के समायोजन के संबंध में जो आदेश जारी किया गया है उनके संबंध में, हालाँकि ये आदेश सिर्फ और सिर्फ मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी समस्त जोधपुर, जोधपुर ग्रामीण और फलोदी के ऊपर ही लागू होगा, सभी और राजस्थान के ऊपर लागू नहीं है, ये आप सभी जानते हैं। लेकिन इनमें जो बताया गया है उसके बारे में हम एक बार गौर कर लेते हैं कि इनमें किन किन की सूची मांगी गई है, तैयार करने के लिए बोला गया है। तो इसमें भी बताया गया है कि ऐसे विद्यालय जो कि प्राथमिक और उच्च उच्च प्राथमिक से उच्च माध्यमिक में क्रमोन्नत हो गए हैं, उन विद्यालयों में प्रारंभिक शिक्षा के जो कार्मिक है, जो अधिशेष कार्मिक है, उनका विवरण मांगा गया है। ऐसे विद्यालय जो कि प्राथमिक या उच्च प्राथमिक विद्यालय राजकीय महात्मा गांधी अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में परिवर्तन हो गए हैं, उन विद्यालयों में प्रारंभिक शिक्षा के कार्मिकों का विवरण भी मांग लिया गया है। विद्यालय में प्रारंभिक शिक्षा के कार्मिक यदि किसी कारण से ऑफलाइन कार्यरत है तो ऑफलाइन का कारण सहित भी सूचना इन्होंने मांग ली है। ये था अधिशेष कार्मिकों के संबंध में कुछ सूचना मांगने का प्रारूप और अधिशेष कार्मिकों के संबंध में मुख्य बिंदु जो मैंने आपको बताया। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हुई। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।